Hello everyone, welcome to Reading Classes. अब हम पढ़ेंगे different type of soils के बारे में, यानि classification of soils. इंडिया में total 6 types की soil हैं. Alluvial soil, Black soil, Red and Yellow soil, Litteroid soil, Arid soil, और Forest soil. अब हम एक-एक करके इन सभी की properties और इनकी location के बारे में जानेंगे. Alluvial soil. पहले हम देखते हैं, Alluvial soil कहां पर मिलती है इंडिया में. यह रहा है इंडिया का map और इसमें यह ग्रीन वाली है, Alluvial soil. Alluvial soil मिलती है हमें Northern Plains में, जो की तीन rivers की मदद से बनती हैं, Indus, Ganga और ब्रहमपुत्रा. और यह soil यहाँ पर राजिस्थान और कुजराद में भी extend होती है, इधर, छोटे से कॉरिडोर से. इसके इलावा हमें Alluvial soil मिलती है इधर, इस coast पर, Eastern Coastal Plains, जो की बनती है चार रिवर से, महानन्दी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, यह रहा, यह छोटा सा रीजन. यह है Alluvial soil की location. अब समझते हैं हम Alluvial soil की properties के बारे में. Alluvial soil की पहली property है कि it consists of sand, silt and clay, यानि कि उसमें मिट्टी होती है, silt यानि कि जो मिट्टी नदी की तरफ से आती है और clay. जो Alluvial soil है, वो जब हम river valley की तरफ बढ़ते हैं, तो वो जादा बड़ी नजर आते हैं, यानि कि उसके जादा बड़े blocks होते हैं, और जब हम upper reaches में जाते हैं, यानि कि river valley के उपर की side जाते हैं, तो वो coarse है, यानि कि कम amount में है. Alluvial soil, Piedmont Plains में जादा मिलती है, जिनका नाम है दुआर्स, चोर्स और तेराई. Piedmont Plains क्या होते हैं? Piedmont Plains यानि कि जो Plains एक mountain के foot पे मिलते हैं, यानि कि जो mountain का नीचे का area होता है. अब हम समझते हैं, bangar और khadar soil में क्या difference होता है? Bangar soil is the old alluvial soil, यानि कि पुरानी है, काफी पहले से है. And khadar is the new alluvial soil, यानि कि comparatively नहीं है. इसलिए bangar जो soil होगी, उसमें obviously बहुत छोटे-छोटे मलब पत्थर होंगे, और जो khadar होगी, उसमें जादा बड़े होंगे. तो यही difference है bangar और khadar soil में. और alluvial soil में potash, phosphoric acid और lime की quantity काफी होती है, जिसकी वज़े से soils ज्यादा अच्छी होती है. तो अभी हमने देखा कि alluvial soil की properties क्या हैं, अब हम समझेंगे कि इन में कौन सी crops होगाई जा सकती हैं. अलुवेल soil में ये सबी crops होगाई जाती हैं, sugarcane यानि गन्ना, paddy, rice जिससे rice निकलता है, wheat और other cereal and pulse crops यानि की दाद. इस area में fertility काफी जादा है, इसकी वज़े से यहाँ पर cultivation बहुत जादा होता है, और cultivation जादा है, इसका मतलब यहाँ पर जादा लोगों की requirement है, तो इसलिए यहाँ पर जादा population भी है. अब हम बढ़ते हैं next soil पर जिसका नाम है black soil, अब हम इंडिया के map में देखते हैं कि black soil की location क्या है, यह रहा इंडिया का map और इसमें black color से जो area mark है, यह है black alluvial soil, यह deccan region में मिलती है, जिसके अंदर states आती है, महराश्टरा इधर कहीं पर, मध्यप्रदेश इधर कहीं पर और इसके इलावा यह black soil इधर भी extend होती है, थोड़ी थोड़ी, near the rivers, Krishna and Godavari, अब हम देखते हैं black soil की properties के बारे में, नाम से ही clear है कि black soil, black color की appearance होती है, और इसका नाम regular soils भी होता है, यह soil जो होती है, वो बहुत ही fine material से बनी होती है, और अपनी water holding capacity के लिए जानी जाती है, यह जो soil है, उसके इंदे बहुत सारी cracks आ जाते हैं, जब temperature काफी high होता है, जो की aeration के लिए अच्छा होता है, और eventually aeration की वज़े से यहाँ पर fertility बढ़ जाती है, इस soil में calcium carbonate, manganese, potash और lime जैसे minerals मिलते हैं, black soil cotton के लिए बहुत ज़ादा famous है, जहाँ पर cotton बहुत ज़ादा होए जाती है, इसलिए इसका नाम black cotton soil भी है, अब हम पढ़ते हैं, red and yellow soil के बारे में, और पहले देखते हैं उसकी location, red and yellow soil मिलती है हमें इस reddish region में, यह रहा reddish region, जिसमें आती है states, Odisha, 36 गड़, इसके इलावा यह जो region है, यह है गंगा का plains, जहाँ पर यह मिलती है, और मिलती है हमें यह पीडमॉंट region में western ghats के, पीडमॉंट region मतलब जो region होता है mountain के foot hill पर, यह है western ghats, और यहाँ पर हमें मिलती है red and yellow soil, अब हम पढ़ते है red and yellow soil की property के बारे में, red and yellow soil की जो appearance reddish होती है, वो होती है iron की वज़े से, जो की metamorphic और crystalline rock में diffused होता है, और जब इसके अंदर moisture जाता है, तो उसकी appearance yellowish हो जाती है, इसलिए इसका नाम है red and yellow soil, अब हम पढ़ते हैं litterite soil के बारे में और पहले देखते हैं उसकी location, litterite soil इंडिया में बहुत कम locations पर मिलती है, जिन में से कुछ locations हैं ये, parts of मध्यप्रदेश, इली regions of Odisha, यहां कहीं पर थोड़ा सा करनाटका, और इसके इलावा यहां पर Kerala के पास में, और बस ये चार जगें हैं जहां पर हमें usually ये मिलती है, और भी कुछ हैं जगें हैं जहां पर बहुत ही कम amount में litterite soil मिलती हैं हमें अब हम पढ़ते हैं लेटराइट soil की properties के बारे में, लेटराइट वर्ड आता है, लैटर वर्ड से जो की Latin language मिलता है, जिसका मतलब होता है brick, ये जो soil होती है वो high temperature और high rainfall वाले regions में मिलती है, अभी temperature high है, इसलिए humus content low होता है, humus content मतलब की organic content और जो भी bacteria वगर होते हैं वो पहले ही मर चुके होते हैं high temperature के वज़े से, इसलिए हुआ low humus content, अब हम देखते हैं इसमें कौन सी crops उगाई जाती है, लेटराइट soil में tea और coffee उगाई जाती है, जो की इन सभी states में है करनाटका, केरला और तमिलनाडू, इसके इलावा cash unit भी बहुत famous है, इन states में आड़ू, अंदरप्रदेश और केरला में, cash unit क्या होता है, cash unit होता है kaju, अब हम पढ़ते हैं arid soil की location और properties के बारे में, पहले हम देखते हैं arid soil की location क्या है इंडिया में, यह रही yellowish color की arid soil इंडिया में, जो की हमें मिलती है सिर्फ राजस्तान में, अब हम पढ़ते हैं उ arid soil, कुछ जगह पर इसका salt content काफी high होता है और वो salt extraction के लिए use होता है, अब हम देखते हैं कि arid soil में कौन सी crops होगाई जाती हैं, arid soil की treatment के बाद western parts of राजस्तान में यह सभी crops होगाई जाती हैं, बाजरा, pulses, guar और fodder, अब हम last पढ़ते हैं forest soil के बारे में और देखते हैं उ color की जो हमें नजर आ रही है, यह है forest, mountainous soil या फिर forest soil और यह वहाँ पर मिलती है, जहां पर बहुत सारे forest located होते हैं, mountainous regions में, अब हम देखते हैं forest soil की properties, forest soil या फिर forest and mountainous soil का texture vary करता है location के according, यह loomy and silty होती है valley side में और course होती है upper slope में, valley side कौन सा हुआ, जो की river के नीचे की होता है, और यह काफी logical भी है, कि यह loomy होगी जब नीचे आती जाएगी, मिट्टी तो वो टूटती जाएगी, और वो loomy and silty हो जाएगी, बट जब वो ऊपर के slope में होती है, तो मिट्टी उतनी break नहीं होती है, इसलिए वो course होती है, और जो यह soil होती है, वो काफी fertile होती है अपने lower parts of valley में, जहां पर यह eligible soil के करीब आती है, तो अभी हमने देखा forest soil की properties के बारे में, और अब हम बढ़ते हैं next topic पर, इस वीडियो में हमने पढ़ा classification of soil के बारे में, next वीडियो में हम कवर करेंगे इस chapter का last topic, soil erosion and soil conservation, इस lecture वीडियो के notes हमारी website पर available है, the notes for this video are available on our website, if you like our content, please give us your feedback and share it with your friends, also subscribe to our YouTube channel for more updates, the content for this video has been created by Rohit Dalal, myself and the editing has been done by Editar, to go to our next video, click on the box.